प्रभोधिनी एकादसी रत कथा भगवान श्री कृष्ण ने कहा हे अर्जुन तुम मेरे बड़े ही प्रिय सखा हो हे पार्थ अब मैं तुम्हें पापों का नाश करने वाली तथा पुन्य और मुक्ति प्रदान करने वाली प्रभोधिनी एकादसी की कथा सुनाता हूं शद्धा पुर्वक श्रवन करो इस विशय में मैं तुम्हें नारत और ब्रह्माजी के बीच हुए वार्तालाव को सुनाता हूं एक समय नारत जी ने ब्रह्माजी से पूछा हे पिता, प्रबोधिनी एकादसी के व्रत का क्या फल होता है? आप क्रिपा करके मुझे यह सब विधान पुर्वक बताईए ब्रह्मा जी ने कहा, हे पुत्र, कार्टिक मास के शुक्ल पक्षकी प्रबोधिनी एकादसी के व्रत का फल एक सहस्त्र अश्रमेग तथा सो रासुय यग्य के फल के बराबर होता है? नारजी ने कहा, हे पिता, एक संध्या को भोजन करने से, रात्रे में भोजन करने तथा, पूरे दिन उप्वास करने से क्या-क्या फल मिलता है? क्रिपा कर सह विस्तार समझाईए ब्रमाजी ने कहा, हे नारज, एक संध्या को भोजन करने से, दो जन्म के, तथा, पूरे दिन उप्वास करने से, साथ जन्म के, सभी पाप नश्ट हो जाते हैं जिस स्वस्तु का त्रिलोक में समिलना दुशकर है, वह वस्तु भी प्रबोधिनी एकादसी के व्रत से सहज ही प्राप्त हो जाती है प्रबोधिनी एकादसी के व्रत के प्रभाव से, बड़े से बड़ा पाप भी शन भर में नश्ट हो जाता है पुर्व जन में किये हुए अनेक बुरे कर्मों को प्रवोधिनी एकादसी का व्रत शन्भर में नश्ट कर देता है जो मनुष्य अपने स्वभावा नुसार प्रवोधिनी एकादसी का विधान पूर्वक व्रत करते हैं उन्हें पूर्ण फल प्राप्त होता है हे पुत्र, जो मनुष्य शद्धा पुर्वक इस तिन किंचित मात्र पुन्य करते हैं, उनका वह पुन्य परवत की समान अटल हो जाता है जो मनुष्य अपने हिदय के अंदर ही ऐसा ध्यान करते हैं कि प्रबोधिनी एकादिसी का व्रत करूंगा उनकी सो जन्म के पाप नस्ट हो जाते हैं जो मनुष्य प्रबोधिनी एकादिसी को रात्री जागरन करते हैं, उनकी बीती हुई तथा आने वाले दस वीडियां विश्नु लोक में जाकर वास करती हैं और नरक में अनेक कश्टों को भोगते हुए, उनके पित्र विश्नु लोक में जाकर सुख भोगते हैं हे नारद, ब्रह्म हत्या आदी विकट पाप भी प्रबोधिनी एकादिसी के दिन रात्री के जागरन करने से नश्ट हो जाते हैं प्रबोधिनी एकादिसी को रात्री को जागरन करने का फल अश्रमेग आदी यग्यों के फल से भी ज्यादा है सभी तेर्थों में जाने तथा गो, स्वर्ण, भूमी आधी के दान का फल प्रबोधिनी रात्री के जागर्ण के फल के बराबर होता है हे पुत्र इस संसार में उस मनुष्र का जीवन सफल है जिसने प्रबोधिनी एकादसी के व्रत के द्वारा अपने कुल को पवित्र किया है संसार में जितने भी तेर्थ हैं तथा जितने भी तेर्थों की आशा की जा सकती हैं वह प्रभोधिनी एकादेशी का व्रत करने वाले के घर में रहते हैं प्राणियों को सभी कर्मों को अत्याग करते हुए भगवान श्री हरी की प्रसन्नता के लिए कार्थिक माह की प्रभोदिनी एकादसी का व्रत अवश्य करना चाहिए जो मनुष्य इस एकादसी व्रत को करता है वह, धन्वान, योगी, तपस्वी तथा इंद्रियों को जीतने वाला होता है क्योंकि एकादसी भगवान विश्नु की अत्यन्द प्रिय है इस व्रत के प्रभाव से मनुष्य जन्म मरण के चक्र से मुक्त हो जाता है इस एकादसी के व्रत के प्रभाव से काईक, वाचिक तथा मानसिक तीनों प्रकार के पापों का श्रमन हो जाता है इस एकादसी के दिन जो मनुष्य भगवान विश्नु की प्राप्ति के लिए दान, तप, होम, यग्य आधिक करती है उन्हें अनंत पुन्य की प्राप्ति होती है प्रभोदिनी एकादसी के दिन भगवान श्री हरी का पूजन करने के बाद योवन और वद्धा वस्ता के सभी पाप नश्ट हो जाते हैं इस एकादसी की रात्री को जागर्न करने का फल सूर्य ग्रहन के समयन स्नान करने के फल से सहस्त्र गुना जादा होता है मनुष्य अपने जन्व से लेकर जो पुन्य करता है वह पुन्य प्रभोदिनी एकादसी के व्रत के पुन्य के समान व्यर्थ है जो मनुष्य प्रभोदिनी एकादसी का व्रत नहीं करता उसके सभी पुन्य व्यर्थ हो जाते हैं इसलिए हे पुत्र तुम्हे भी विधान पुर्वक भगवान विश्णु का पूजन करना चाहिए जो मनुष्य कार्तिक मा के धर्म परायन होकर अन्य व्यक्तियों का अन्य नहीं खाते उन्हें चंद्रायन व्यर्थ के फल की प्राप्ति होती है कार्तिक मा में प्रभु दान आदी से उतने फ़र प्रसंद नहीं होते जितने की शास्त्रों की कथा सुनने से प्रसंद होते है कार्तिक माह में जो मनुष्य प्रभू की कथा को थोड़ा बहुत पढ़ते या सुनते हैं उन्हें सो गायों के दान के फल की प्राप्ती होती है ब्रह्मा जी की बात सुनकर नारजी बोले हे पिता अब आप एकादसी व्रत का विधान कहिए और कैसा व्रत करने से किस पुन्य की प्राप्ती होती है कृपा करके समझाईए नारजी की बात सुनकर ब्रह्मा जी बोले हे पुत्र इस एकादसी के दिन मनुष्य को ब्रह्म मुरत में उठना चाहिए और स्नानादीक से निवत होकर व्रत का संकर्व करना चाहिए उस समय भगवान विष्णों से प्रातना करनी चाहिए कि हे प्रबू, मैं आज निराहा रहूँगा दूसरे दिन भोजन करूँगा इसलिए आप मेरी रक्षा करे इस प्रकार प्रातना करके भगवान का पूजन करना चाहिए और व्यत प्रारंब करना चाहिए उस रात्री को भगवान के समीप गाय, नित्र, बाजे तथा कथा किर्टन करते हुए रात्री व्यतीत करनी चाहिए प्रबोदिनी एकादिसी के दिन क्रिपन्ता को त्याग कर बहुत से पुष्प अगर धूप आदिसे भगवान की आराधना करने चाहिए शरंख के जल से भगवान को अर्ध देना चाहिए इसका फल तेर्थदान आदिसे करोड़ गुना अधिक होता है जो मनुष्य अगस्ते पुष्प से भगवान का पूजन करते हैं उनके सामने इंद्र भी हाथ जोडता है कार्तिक माह में जो बिल पत्र से भगवान का पूजन करते हैं उन्हें अंत में मुक्ति मिलती है कार्तिक माह में जो मनुष्य तुलसी जी से भगवान का पूजन करता है उसे दस हजार जन्मों से भी के सभी पाप नश्ट हो जाते हैं जो मनुष्य इस माह में तुलसी के दर्शन करते हैं या सपर्ष करते हैं या ध्यान करते हैं या किर्टन करते हैं या रोपन करते हैं अथ्वा सेवा करते हैं वे हजार कोटी यूग तक भगवान विश्णू के लोग में वास करते हैं जो मनुष्य तुलसी का पोधा लगाते हैं, उनके कुल में जो पैदा होते हैं वे प्रलय की अंत तक विश्णु लोप में रहते हैं जो मनुष्य भगवान का कदम पुष्ट से पूजन करते हैं वे यमराज के कश्टों को नहीं पाते सभी कामनाओं को पूरा करने वाले भगवान विश्णु कदम पुष्ट को देखकर 80% होते हैं यदि उनका कदम की पुष्ट से पूजन करकिया जाए तो इससे उत्तम बात और कोई नहीं है जो गुलाब की पुष्ट से भगवान का पूजन करते हैं उन्हें निश्चित ही मुक्ति प्राप्त होती हैं जो मनुष्ट बकुल और अशोक की पुष्टों से भगवान का पूजन करते हैं वे अंतकाल तक शोक रहित रहते हैं जो मनिश्रे भगवान विश्णु का सफेद और लाल कनेर की फूलों से पूजन करते हैं उन पर भगवान अत्यंत प्रसंद होते हैं जो मनिश्रे भगवान श्री हरी का दुर्वादल से पूजन करते हैं वे पूजा के फल से सो गुना जादा फल पाते हैं जो भगवान का शमी पत्र से पूजन करते हैं, वे भयानक यम्राज के मार को सुगमता से पार कर जाते हैं। जो मनुष्रे चंपक पुष्प से भगवान विश्णु का पूजन करते हैं, वे जीवन मित्यु के चक्र से मुक्त हो जाते हैं। जो मनुष्ट्रे स्वर्ण का बना हुआ केत की पुष्ट भगवान को अर्पित करते हैं, उनकी करोड़ों जन के पाप नस्ट हो जाते हैं जो मनुष्ट्रे पीले और रक्त वर्ण के कमल से सुगंदित पुष्पों से भगवान का पुजन करते हैं, उन्हें श्वेत दीप में स्थान मिलता है इस प्रका रात्री में भगवान का पुजन करके प्राते काल शुद्ध जल्म की नदी से स्नान करना चाहिए स्नान करने की उपरांत भगवान की स्तूति करते हुए घर आकर भगवान का पुजन करना चाहिए इसके बाद ब्रहामनों को पुजन कराना चाहिए और दक्षिना देकर आदर सहित उन्हें प्रसन्नदा पुर्वक विदा करना चाहिए इसके बाद गुरु की पूजा करनी चाहिए ब्रामनों को दक्षिना देकर नियम को छोड़ना चाहिए जो मनुष्य रात्री स्नान करते हुए करते हैं उन्हें दही और शहद का दान करना चाहिए जो मनुष्य फल की आशा करते हैं उन्हें फल का दान करना चाहिए तेल की जगए घी और घी की जगए दूद अनों में चावल का दान करना चाहिए जो मनुष्य इस व्रत में भूमी पर शयन करते हैं उन्हें सब वस्तों सहित शया दान करनी चाहिए जो मौन धारन करते हैं उन्हें स्वर्ण सहित तिल का दान करना चाहिए जो मनुष्य कार्तिक माह में खड़ाओं नहीं पहनते उन्हें खड़ाओं का द्यान करना चाहिए जो इस माह में नमक का त्याग करते हैं उन्हें शक्कर दान करनी चाहिए जो मनुष्य नित्यपती देव्मंदिरों में धीपक जलाते हैं, उन्हें स्वर्ण या तामे के दीपक को गी और बाती सहित दान करना चाहिए जो मनुष्य चातुर माश्य व्रत में किसी वस्तु को त्याग देते हैं, उन्हें उस दिन से उस वस्तु को पुने ग्रहन करना चाहिए जो मनुष्य प्रवोदिनी एकादसी के दिन विधान पुर्वक वत करते हैं, उन्हें अनंध सुक्की प्राप्ती होती हैं, अनंत में स्पर्को जाते हैं जो मनुष्य चातुर मास्य वरत को बिना किसी भादा के पोर्ण कर लेते हैं, उन्हीं दुबारा जन्म नहीं लेना पड़ता जिन मनुष्यों का वरत खंडित हो जाता है, उन्हें दुबारा प्रारंभ कर लेना चाहिए जो मनुष्य इस एकादसी के महात्मे को सुनते वो पढ़ते हैं अश्व मेग यगी के फल की प्राप्ती होती है कथा का सार कुछ इस प्रकार से है वेदा ध्यन तपश्यावत त्याग की द्रश्टी से चातुर माश्री का नियम अति महत्य पूर्ण भगवान श्री हरी की भक्ती में लीन होने के लिए ये समय अति उत्तम होता है ग्रहस्त व्यक्ती भी चातुर माश्री में भगवान विश्णु की भक्ती का पूर्ण लाव उठा सकते हैं जै श्री हरी